Good afternoon everybody, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime teams में। India versus New Zealand ICC men's T twenty world cup group one का ये मैच, वर्चुअल क्वार्टर फाइनल आप इसे कह सकते हो। जो टीम हारेगी वो बाहर हो जाएगी सीधे सीधे। क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान जो है आपकी वो जीत चुकी है और उनका जो नेट रन रेट है ना वो भाई इतना है कि 1500 मैचेस खिला दो इनको तो भी नहीं, मतलब 1500 तो ज़्यादा हो गए, दो तीन मैचेस एक्स्ट्रा लग जाएंगे उस नेट रन रेट तक पहुंचने के लिए। और अब इनके पास ईजी मैचेस बचे हैं, लेकिन फिर भी 130 रन से जीतना बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो इस वजह से अब इन दोनों टीमों के लिए अगर इस टूर्नामेंट में जीवित रहना है, बने रहना है, तो आज का मैच जीतना ज़रूरी है। India ने कभी न्यूजीलैंड को वर्ल्ड कप मैचेस में हराया नहीं है, पाँच में से शून्य है India के पास। लेकिन हेड टू हेड में मामला बराबरी का है। सारे रिकॉर्ड्स की हम बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करते ही लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो अगर नए मेंबर हो, प्लस टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना। सबसे पहली चीज़, पाँच हज़ार रुपये का गिव अवे 11 Challengers ऐप की तरफ से। ऐप की खासियत आपको पता है, नो क्रेडिट इशू, किसी भी कॉम्बिनेशन से टीम बन जाना और एंट्री फीस कम लगना और हमारा क्लीन स्वीप होना, वुमेंस वुमेंस मैच हो या फिर कोई सा भी मैच हो, ठीक। यह चीज़ तो इलेवन चैलेंजेस इलेवन चैलेंजेस पे आ जाओ, ईजी विनिंग्स हो रही हैं। बाकी पाँच हज़ार रुपये का गिव अवे है ही, चार टीम्स बना के ज्वाइन कर लेना, किस्मत अच्छी रही तो पाँच हज़ार जीत जाओगे। एनालिसिस अच्छा हुआ आपका, आ, दिमाग अच्छा हुआ, जो इतने सारे मैं रिकॉर्ड्स बताने वाला हूँ वो यूज़ करने में, तो हो सकता है कि आप आज पाँच हज़ार रुपये फ्री में लेके जाओ, ठीक। स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। वेन्यू जो रखा गया है Dubai international stadium UAE, second venue है जहां टर्न हो रहा है सबसे ज़्यादा, अबू धाबी में हो रहा है, उसके बाद दुबई में हो रहा है, उसके बाद जो है शारजा पे हो रहा है। ये थोड़ा सा शॉकिंग है, शारजा पे जो है लो रह रहा है बॉल, लेकिन टर्न उतना नहीं हो रहा है, जबकि दुबई और अबू धाबी पे थोड़ा बहुत बॉल टर्न हो रहा है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात करोगे, India पाकिस्तान से हार के आ रही है, न्यूजीलैंड हार के आ रही है पाकिस्तान से, तो दोनों को ही एक टीम ने धूल चटाई है। वेन्यू रिकॉर्ड्स की बात करोगे, टोटल इकहत्तर मैचेस हुए हैं। चेस करने वाली टीम को रिसेंटली जो है फ़ायदा हुआ है। कैसे? रिसेंट मैचेस देखो, अब पाकिस्तान यहाँ पाँच विकेट से जीता, अफगानिस्तान के अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया सात विकेट से जीता, साउथ अफ्रीका आठ विकेट, पाकिस्तान दस विकेट, इंग्लैंड आठ विकेट। पिछले पाँच छः सात मैच उठा के देखोगे तो जो टीम चेस कर रही है वो जीत रही है। तो कोहली भैया, जिनका टॉस में लक बहुत ही बुरा है, प्लीज़ आज टॉस जीत जाना। टीम्स ऑन वेन्यू की बात करोगे, India ने यहाँ छः मैचेस खेले हैं, ओडीआई के पाँच जीती और हारी एक भी नहीं है, टी ट्वेंटी के दो खेले, एक जीती है और एक जो हराया था वो पाकिस्तान ने हराया, ठीक है। न्यूजीलैंड की बात करो, बहुत ही बुरा खेलती है, वाहियात खेलती है इस वेन्यू पे, छः मैचेस खेले, एक जीती है और सिर्फ पाँच हारी है। टी ट्वेंटी की हम बात करें, कौन सा बैट्समैन जो इस वेन्यू पे अच्छा करता है? देखो, इंडियन प्लेयर्स को इस वेन्यू पे खेलने का बहुत एक्सपीरियंस है, बथेरा, क्यों? आईपीएल खेलते हैं। अब हमारे ईशान किशन को ही देख लो, बाहर बैठे हैं लेकिन ग्राउंड पे चालीस का एवरेज है, सबसे बेहतरीन। नीचे आओगे हमारे के एल राहुल, उनके पास इस वेन्यू पे पचास का एवरेज है, हर मैच में जब जब उतरते हैं पचास रन बना के जाते हैं, ठीक है। तो ये दो हमारे प्लेयर्स India की तरफ से हो गए। और नीचे आओ, तिरसठ का एवरेज आपको दिख रहा है हमारे वड़ा पाव भैया का, सिक्सटी थ्री का एवरेज है ओडीआई में, बाईस का एवरेज है आईपीएल में और तीस का एवरेज है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में। ये तीन प्लेयर। और चौथे प्लेयर की तरफ चलोगे तो आपको श्रेयस अय्यर दिख जाएंगे जो ठीक ठाक करते हैं इस वेन्यू पे, चौबीस रन पर मैच के हिसाब से, और कोहली भैया सत्ताईस रन पर मैच के हिसाब से बनाते हैं। क्योंकि यहाँ पे न्यूजीलैंड का परफॉर्मेंस इतना बुरा है, इस वजह से आपको उनके प्लेयर्स के इतने रिकॉर्ड दिखेंगे नहीं। और ये जो टी ट्वेंटी इन्होंने खेले भी हैं ना, जिसमें से जो मेजरली जो खेले हैं इन्होंने टी ट्वेंटी छः में से वो देखो कि 2018 और 2014 और 2019 और 2009 में खेले, ठीक है, 2018, 14 और 2009 में। तो तब के प्लेयर्स और अब के प्लेयर्स में बहुत डिफरेंस है, इस वजह से आपको इस लाइनअप में कोई भी न्यूजीलैंड का प्लेयर दिखेगा नहीं, अपार्ट फ्रॉम केन विलियमसन जिनका एवरेज 26 का है आईपीएल में, 32 का है टी ट्वेंटी में, ठीक। तो ये वो प्लेयर्स थे जो इस वेन्यू पे खेलना पसंद करते हैं। बॉलिंग की तरफ आओगे, ग्यारह विकेट ले चुके हैं बापू, दस विकेट है दीपक चहर के पास, पंद्रह है जसप्रीत बुमराह के पास, सोलह है शामी के पास, ग्यारह है अश्विन के पास, बारह है जड्डू के पास, तेरह है बोल्ट के पास और दस है वरुण चक्रवर्ती के पास। अच्छा, वरुण के पास दस हैं, ठीक है, ऊपर से आए अपन जडेजा के पास बारह हैं, अश्विन के पास ग्यारह हैं। तो एक चीज़ आपको पता चल रही है कि इस वेन्यू पर टर्न होता है, स्पिनर्स को हेल्प मिलती है, ये चीज़ आपको पता चल रही है। अर्ली इनिंग्स बॉल के साथ फास्ट बॉलर्स को हेल्प मिलती है, क्यों? शमी के पास सोलह विकेट है, बोल्ट के पास तेरह विकेट है, तो जो बॉलर स्विंग सीम करवाता है उनके लिए और फिर स्पिनर्स के लिए इस वेन्यू पे मदद है। आ, तो ये थे वो बैट्समैन और बॉलर्स जो दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पे अच्छा कर रहे हैं। अपन स्क्वाड और प्लेइंग इलेवन की तरफ चलते हैं। न्यूजीलैंड के स्क्वाड में एक चेंज है कि लोकी फर्ग्यूसन जो है वो इंजरी के चलते रूल आउट हो चुके हैं। इन्होंने अप्रूवल मांगा था एडम मिल्ने जो इनके साथ रिजर्व में ट्रैवल कर रहे थे आईसीसी से, तो वो अप्रूवल अगर आ जाता है तो हो सकता है कि आज आपको एडम मिलने प्लेइंग इलेवन में दिख जाए, ठीक। आ, देखते हैं अभी के लिए probable eleven. Martin Guptill, Daryl Mitchell open कर रहे हैं, सत्ताईस रन लास्ट मैच में बनाए थे, गप्टिल ने सत्रह बनाए थे, मिचेल ने सत्ताईस, केन विलियमसन के पच्चीस थे, डेवॉन कॉनवे के सत्ताईस थे, फिर हैं Glenn Phillips, James Neesham, Tim Seifert, Tim Southee, Mitchell Santner, Ish Sodhi और ट्रेंट बोल्ट। अच्छा, अब यहाँ से अगर एडम मिलने फिट फिट क्या फिट तो है ही आईसीसी, अगर उन्हें अप्रूवल मिल जाता है तो किसकी जगह आएंगे? मोस्ट लाइकली मिचेल सेंटनर की जगह लाने की कोशिश करेंगे केन विलियमसन, उन्हें इस वेन्यू पे फास्ट बॉलर्स को हेल्प मिलती है, तो मिलने को वैसे भी यहाँ पे आईपीएल खेलने का एक्सपीरियंस है, ठीक। इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है हमारे लिए? देखो, फर्स्ट बैटिंग कर रहे हैं मार्टिन गप्टिल आंखें बंद करके, ठीक। केन विलियमसन आपको हर सिनेरियो में लेना है। डिवॉन कॉनवे की तरफ आज मैं जाऊंगा, डैरिल मिचेल या फिर एक एक्स्ट्रा बॉलर। यहाँ पे जो है अपनी थोड़ी सी फिल्म अभी उलझ रही है, ठीक है। अभी के लिए मैंने डैरिल मिचेल लेके रखा है, ये चार बैट्समैन मैंने अपनी टीम में लेके रखे हैं। आगे चलो, मैंने मिडिल ऑर्डर बिल्कुल नहीं लिया, फिलिप्स नहीं लिया, मैंने नीशम नहीं लिया, मैंने साइफर्ट नहीं लिया, टिम साउदी नहीं है मेरे पास, Dream11 में होंगे क्योंकि मेरे पास क्रेडिट नहीं था, नहीं तो मैं साउदी की जगह दोनों इंडियन बॉलर्स देता, शामी और बुमराह, ठीक। फिर आपके पास सेंटर है, हो सकता है इनकी जगह एडम मिलने आ जाए। इस सोडी है, लेग स्पिनर, इंडिया को स्पिन से उतनी दिक्कत होती नहीं है। ट्रेंट बोल्ट एक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हमेशा इंडियन बैट्समैन को दिक्कत देता है, तो बोल्ट मेरी टीम में रहेंगे। तो ये दो बॉलर और वो चार बैट्समैन, टोटल छः प्लेयर्स अभी मैं आ, देख रहा हूँ न्यूजीलैंड की तरफ से। तो इंडिया की प्लेइंग की अगर तरफ अपन चलें तो राहुल और शर्मा, ठीक है, ये दोनों आपकी तरफ रहेंगे। कोहली आपकी टीम में होंगे, सूर्य कुमार यादव डिपेंड करता है, अगर आप रिस्क ले सकते हो और पहले बैटिंग कर रहा है इंडिया तो सूर्या की तरफ जा सकते हो। ऋषभ पंत विकेट कीपिंग सेक्शन में आपके पास चॉइस है।
आगे चलो, हार्दिक पांड्या अगर फिट हैं तो वो खेलेंगे, नहीं तो ईशान किशन को अगर खिलाने का मैनेजमेंट फैसला लेता है तो किशन खेलेंगे। जड्डू है, फिर शामी है, वरुण है और भुवनेश्वर कुमार या फिर शार्दुल ठाकुर, जो भी खेल सकता है, वरुण चक्रवर्ती या फिर अश्विन। वैसे न्यूजीलैंडर्स को स्पिन से दिक्कत होती है, स्पिन से तो हो सकता है कि एक मिस्ट्री स्पिनर को वापस चांद दे जो कि है हमारे वरुण चक्रवर्ती, ठीक है। फिर आ जाते हैं हमारे जसप्रीत बुमराह, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स। क्योंकि मैं India के मैचेस में आपको पहले ही बता चुका हूँ, India को सपोर्ट करते हुए टीम बनाऊंगा, तो मैंने शामी लेके रखा है, मैंने जसप्रीत लेके रखा है, मैंने जड्डू, ये तीन बॉलर्स मैंने India की तरफ से लिए हैं। और जो मैंने बैट्समैन लिए हैं वो राहुल हैं, रोहित हैं और कोहली है, ठीक है। ये छः प्लेयर मैंने आपको न्यूजीलैंड की तरफ से बताए थे, वो छः प्लेयर्स, और ये छः प्लेयर्स मैं आपको India की तरफ से बता रहा हूँ। टोटल बारह प्लेयर्स बताएं, अपन ले कितने सकते हैं, ग्यारह, ठीक है। तो थोड़ा सा शॉर्ट करते हैं। वेन्यू पे, वेन्यू के हिसाब से हमारे पास कोहली होने चाहिए, राहुल जिनका एवरेज पचास है वो होने चाहिए, ठीक है, साथ में रोहित होने चाहिए, ये तीन हमारे पास होने चाहिए। वेन्यू के हिसाब से विकेट कौन लेता है वेन्यू पे, वरुण चक्रवर्ती लेते हैं, शामी होते हैं। आ, तो ये दो बॉल्स हमारे पास, पांच प्लेयर हमारे शॉर्ट हो रहे हैं India की तरफ से। जसप्रीत बुमराह लिस्ट से बाहर निकल रहे हैं हमारी वेन्यू के हिसाब से। हेड टू हेड में देखते हैं क्या होता है, वहाँ पे अपन आगे की चीज़ें डिसाइड करते हैं। ओवरऑल तो सोलह मैचेस खेले उन्होंने टी ट्वेंटी, आठ जीता है न्यूजीलैंड और आठ ही जीता है India, ठीक। बैटिंग फर्स्ट करते हुए छः ये जीते हैं, पाँच हम जीते हैं, चेस करते हुए तीन हम जीते हैं, दो ये जीते हैं। लास्ट पाँच मैचेस की समरी अगर मैं आपको बताऊँ, जब India जो है न्यूजीलैंड गई थी और रोहित शर्मा ने छक्का मार के सुपर ओवर जीताया था, दो सुपर ओवर हुए थे वहाँ, ठीक है। तो लास्ट पाँच मैचेस में यहाँ पे देखो, India जीता, India जीता, यहाँ पे India जीता, India जीता, India जीता। लास्ट पाँच में पाँच ज़ीरो हैं हम, ठीक है। हेड टू हेड की हम बात करें लास्ट पाँच मैचेस में, लेकिन वर्ल्ड कप में हम ज़ीरो हैं और वो पाँच हैं, तो ये सिनेरियो रहा है। इन मैचेस की समरी क्या हुई थी वो मैं आपको समझा देता हूँ। रोहित और राहुल के रन हैं, यहाँ से जसप्रीत बुमराह के तीन विकेट, नीचे आओ राहुल के फिर से रन, ईश सोढी के विकेट, शार्दुल के विकेट, रोहित शर्मा कोहली के रन, यहाँ से शार्दुल के विकेट, गप्टिल के इकतीस रन थे, गप्टिल के यहाँ तैंतीस रन थे, और राहुल के फिर से रन हैं, सऊदी के विकेट हैं, जड्डू जो बुमराह के विकेट हैं, नीचे आओ फिर से राहुल के रन हैं। राहुल किसके अगेंस्ट रन नहीं बनाते यार, देखो बुमराह के विकेट और ईश सोढी के विकेट, तो ईश सोढी और यहाँ पे आपको ईश सोढी अकेले देखने को मिला। बैटिंग से आपको गप्टिल और मुनरो, तो मुनरो है नहीं, तो गप्टिल और विलियमसन की तरफ आप जा सकते हो, आप डैरिल मिचेल ड्रॉप कर सकते हो, आप ड्रॉप कर सकते हो आ, एक एक्स्ट्रा बॉलर या फिर एक्स्ट्रा स्पिनर अगर आप न्यूजीलैंड की तरफ से लेने का सोच रहे हो। बॉलिंग की बात करो तो ईश सोढी आपके पास दिख रहे हैं इधर से। हाँ, अगर न्यूजीलैंड पे ईश सोढी विकेट ले रहे हैं इंडियन बैट्समैन का तो मतलब काबिलियत है, हो सकता है कि आज भी एक दो बैट्समैन को डिसीव करते हैं बड़े शॉट्स मारने के चक्कर में, वरना तो सभी बढ़िया स्पिन खेलते हैं। लेकिन सूर्या को स्पिनर ने आउट किया था, रवि बिश्नोई की बात कर लो, विराट कोहली को स्पिनर्स तंग करते हैं, leg spinners early on the innings. Rahul तो खैर अच्छा खेल लेते हैं स्पिन, रोहित भी अच्छा खेल लेते हैं, जो मिडिल ऑर्डर है वो हो सकता है कि इस सोढी के अगेंस्ट फंस जाए, तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। ये लास्ट मैच मैचेस की समरी थी। ओवरऑल आपको मैं बताऊं तो सबसे बेहतरीन अगेंस्ट India न्यूजीलैंड की तरफ से केन विलियमसन खेलते हैं। India की तरफ से अभी तक तो राहुल देखा गया भैया चौवालीस के एवरेज के साथ खेल रहे हैं। ये दो प्लेयर। तीसरे प्लेयर की तरफ चलोगे जो कि आपके विराट कोहली हैं, तैंतीस का एवरेज इनका रहता है जब जब न्यूजीलैंड के अगेंस्ट टी ट्वेंटी खेलते हैं। अय्यर खेलेंगे नहीं, उनकी बात अपन करेंगे नहीं। पंत ने दो मैचेस खेले, कुछ खास किया नहीं है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। रोहित शर्मा का अट्ठाईस का एवरेज अगेंस्ट न्यूजीलैंड ओडीआई में, और टी ट्वेंटी में बात करोगे तो छब्बीस का है, ठीक है। तो ये पांच बैट्समैन हैं जो हेड टू हेड में अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। बॉलिंग सेक्शन की तरफ चलो तो सत्रह विकेट आपको दिख रहे हैं इस सोढी के नाम, ठीक है। सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर हैं, थर्ड हाईएस्ट विकेट टेकर हैं हेड टू हेड में। सबसे ज़्यादा लिए हैं सऊदी ने जो कि हैं चौंतीस, ठीक है। उसके बाद बोल्ट ने लिए हैं जो कि हैं उनतीस, फिर हैं भुवी बाईस, चौदह हैं बुमराह के पास, शमी के पास है चौबीस, और फिर हैं हमारे आ, सोढी सत्रह विकेट के साथ। तो ये पाँच छः बॉलर्स हैं, वही जो अपन ने ऊपर सारे रिकॉर्ड्स में देखा वही यहाँ पे भी है, जो अच्छी बॉल डालें विकेट लेना। इस सोढी आपकी टीम में एक्स फैक्टर हो सकता है। बैटल देखते हैं कुछ। सबसे बड़ी बैटल तो वही रहेगी कोहली और Rohit versus left arm bowlers. तो सबसे पहले अपन रोहित शर्मा की तरफ चलते हैं। रोहित शर्मा को पाँच बार टिम साउदी, पाँच बार ट्रेंट बोल्ट जो है आउट कर चुके हैं। तो ये सबसे बड़ी बैटल है। दूसरी बैटल की तरफ चलो, विराट कोहली। विराट कोहली को छः बार टिम साउदी और तीन बार इस सोढी और तीन बार बोल्ट आउट कर चुके हैं, ठीक है। ये दोनों कैप्टन और वाइस कैप्टन। फिर अपन चलते हैं के एल राहुल की तरफ। के एल राहुल को तीन बार इस सोढी आउट कर चुके हैं। उनके बाद आएंगे हार्दिक पांड्या, तो हार्दिक पांड्या, फिर ऋषभ पंत आएंगे उनके बाद, तो ऋषभ पंत की बैटल देखो, इतनी कुछ खास बैटल नहीं है। ऋषभ पंत को तीन बार सेंटनर ज़रूर आउट कर चुके हैं, ठीक। ऊपर चलो, फिर आते हैं हमारे हार्दिक पांड्या। हार्दिक पांड्या को तीन बार साउदी, तीन बार बोल्ट और चार बार सेंटनर परेशान कर चुके। तो यहाँ से साउदी बोल्ट और सेंटनर, साउदी बोल्ट और सोढी या सेंटनर, ये तीन बॉलर्स अगर ले लोगे, अगर न्यूजीलैंड पहले बॉल डाल रहे हैं तो आपकी बॉलिंग बहुत बढ़िया हो जाएगी न्यूजीलैंड की तरफ से। न्यूजीलैंड की तरफ से अगर अपन कुछ बैटल्स देखें तो शामी तीन बार आउट कर चुके हैं विलियमसन को ओडीआई में और तीन बार आईपीएल में, यानी तो टोटल छः बार शामी जो है विलियमसन को आउट कर चुके हैं। गप्टिल को चार बार भुवी, चार बार पंड्या और चार बार शमी आउट कर चुके। आ, नीचे आओगे ट्रेंट बोल्ट, गप्टिल, बाकी कोई बैट्समैन जो खेला है नहीं India के अगेंस्ट जितना, चाहे वो डिवॉन कॉनवे हो या फिर कोई भी हो, ठीक। डैरिल मिचेल को एक बार हार्दिक पांड्या, एक बार जसप्रीत बुमराह, एक बार शार्दुल ठाकुर आउट कर चुके। तो इधर से सिर्फ एक बड़ी दो बड़ी बैटल है, Guptill versus Bhuvi, Williamson versus Shami, यहाँ से दो बैटल। ऊपर से जो Sharma versus Southee and Boult, Rohit Rohit Sharma versus Southee and Boult, Virat Kohli versus Southee and Ish Sodhi, ठीक है। तो ये चार बैटल्स आपको याद रखनी टीम बनाते वक्त। अपनी Dream11 Team क्या बन रही है सारे रिकॉर्ड्स के बेसिस पे। क्या विकेट कीपिंग सेक्शन में डेवॉन कॉनवे लिया है, यहाँ से Martin Guptill, Kane Williamson safe team दे रहा हूँ अभी, ठीक। साउदी, बोल्ट और डैरल मिचेल। अब क्योंकि मेरे पास क्रेडिट नहीं थे, क्रेडिट देख रहे हो जीरो बच रहे हैं, अगर मेरे पास पाँच क्रेडिट होते तो फिर मैं क्या करता, मैं डैरिल मिचेल यहाँ से नहीं लेता, मैं यहाँ से एक एक्स्ट्रा स्पिनर India की तरफ से जाता जो कि हमारे रविंद्र जडेजा हो सकते हैं। India की तरफ से जो तीन बैट्समैन चाहिए थे वो ले लिए, जसप्रीत बुमराह ले लिया मैंने, शामी अभी के लिए नहीं लिया है, मैंने एक मिस्ट्री स्पिनर प्रेफर किया है। क्यों? क्योंकि मैं मान रहा हूँ कि India अभी जो है बैटिंग सेकंड कर रहे हैं, यानी चेस कर रहे हैं, और फर्स्ट इनिंग में जिसने बॉल डाली है वो है न्यूजीलैंड। तो जो आ, टीम जो है अगर जो भी पहले बॉल डालता है, इन केस यहाँ से अपन ने मान लिया कि India पहले बॉल डाली है, आपको क्या करना है, आपको सऊदी निकालना है, यहाँ से शामी लेना है, जो कि क्रेडिट आपको अलाउ नहीं करनी है। तो Dream11 मेरे को खुद ही समझ में नहीं आ रही कि मैंने मतलब क्या जो सिनेरियो मैं सोच रहा हूँ उस हिसाब से प्लेयर्स मैं ले ही नहीं पा रहा हूँ क्रेडिट के चलते। 11 Challengers पे मैंने जो टीम बताई है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। आ, देखो यहाँ से शर्मा, कोहली, राहुल, तीनों का वेन्यू पे अच्छा है रिकॉर्ड, तीनों का हेड टू हेड पे अच्छा है, तीनों कमाल के फॉर्म में, तीनों ले लिए। यहाँ से जड्डू मेरे को एक स्पिनर चाहिए था, लेफ्ट आर्म स्पिनर, क्योंकि राइटी डोमिनेंट बैटिंग है। अगर आप कॉनवे हटा दो, नीशम तो खैर वो स्पिन तो खेल ही नहीं पाते, चाहे वो ऑफ स्पिनर हो या लेग स्पिनर। तो यहाँ से मेरे को विलियमसन गप्टिल के लिए चाहिए था एक left arm spinner plus Daryl Mitchell के लिए रविंद्र जडेजा वो ले लिया। एक फास्ट बॉलर मैंने बुमराह ले लिया, एक मिस्टर स्पिनर वरुण चक्रवर्ती को ज़्यादातर न्यूजीलैंड के प्लेयर्स ने खेला नहीं, तो हो सकता है कि एक सरप्राइज फैक्टर के रूप में आए ये चीज़। अब अगर या तो ये होता है कि जैसे कि अभी अपन ने माना India पहले बॉल डाली, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि मैं डैरिल मिचेल ड्रॉप करके यहाँ से शामी ले सकता हूँ, तो मेरे पास चार India के बॉलर्स हो जाएंगे। क्योंकि मुझे पता है कि लास्ट पांच मैचेस में चेस करने वाली टीम जीती है, तो मेरे को सेकंड इनिंग के कम बॉलर लेने, तो सेकंड इनिंग में एक लौता बॉलर जो सबको परेशान कर रहा है वो ट्रेंट बोल्ट है, मैंने उन्हें ले लिया। अब मान लो यही सीन रिवर्सल हो जाता है, यानी न्यूजीलैंड पहले बॉल डाल रही है, तो मैं क्या करूँगा, मैं बोल्ट ले लूँगा, ठीक। यहाँ से पहली चीज़ अपने पास बोल्ट रहेगा, यहाँ से वरुण निकल के मेरे पास टिम साउदी आ जाएंगे, यहाँ से जड्डू निकल के मेरे पास इस सोडी आ जाएंगे। ये चेंजेस मेरे हो जाएंगे टॉस के बेसिस पे। बाकी Final Teams में आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कोहली और विलियमसन को दी है, राहुल बढ़िया ऑप्शन है, रोहित शर्मा बढ़िया ऑप्शन है। मैं एंड में राहुल को कर दूंगा, या मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि वेन्यू पे भाई सबसे बेहतरीन प्लेयर है और हेड टू हेड में भी जो 2020 में सीरीज हुई थी उसमें मैन ऑफ द सीरीज थे, तो राहुल मेरे कैप्टन हो जाएंगे। वाइस कैप्टन मेरे कोहली, शर्मा और विलियमसन टॉस बेस्ड होंगे, वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा। तो वीडियो देख रहे थे, अच्छी लगी तो लाइक कर दो, कमेंट करके बताओ, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि आने वाले वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। मैं मिलूंगा आपके साथ Final Teams देने के लिए सीधा टेलीग्राम चैनल पे। तो सी यू देयर, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.